हेलो फ्रेंड्स, अष्टमी नवमी पर बनने वाले विशेष प्रसाद हलवे की रेसिपी कुछ सीक्रेट Tips के साथ मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ। दोस्तों, पहली बार में ही एकदम भंडारी जैसा शाइनी दानेदार रसीला मुंह में जाते ही घुल जाए ऐसा हलवा आपका बनकर तैयार होगा। और कितनी सूजी के लिए कितना पानी, घी और चीनी लगेगा, क्या खास चीजें हैं जो हलवाई डालती हैं, ये सभी चीजें स्टेप बाय स्टेप मैं आज आपको बताने वाली हूँ। दोस्तों, आप सभी से निवेदन है, अगर आपको हमारे ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे इन वीडियोस को अपने फैमिली फ्रेंड्स में जरूर शेयर कीजिए। तो भंडारे जैसा बढ़िया दानेदार हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कटोरी चीनी ली है और इसमें डाल दिया तीन कटोरी पानी। तो दोस्तों, नाप बहुत ज़रूरी है, आप कोई भी कटोरी, कप, ग्लास ले सकते हैं और उसी से नाप कर सारी चीज़ अगर डालेंगे तो ये हलवा बिल्कुल परफेक्ट भंडारे वाला स्वाद देगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो भंडारे जैसा स्वाद अगर आपको लाना है तो सबसे पहले इस Sugar Syrup को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। हमें इसकी चाशनी बिल्कुल नहीं बनानी है। एक से दो मिनट के लिए हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर इस चीनी पानी के घोल को अच्छे से पका लेंगे और इस तरीके से जब हम चीनी पानी का घोल बनाकर तैयार कर लेते हैं तो हलवा भी बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है और बहुत ही खिला खिला बनता है। तो यहाँ पर चीनी बहुत अच्छे से घुल चुकी है, तो एक मिनट के लिए इसमें और उबाल आने देंगे और उसके बाद हम इसकी फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे साइड में रख देंगे। तो बिल्कुल भंडारे जैसे स्वाद वाले हलवे को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है और इसमें डाल देंगे एक कटोरी सूजी। तो दोस्तों, हमें सूजी जो लेनी है वो बारीक वाली सूजी लेनी है। मोटी वाली सूजी अगर आपके पास है तो आप एक से दो बार अगर मिक्सी में से चर्न कर लेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। और इस सूजी के साथ जाएगा घी। तो मैंने यहाँ पर अभी आधा कटोरी घी लिया है, बिल्कुल परफेक्ट और दानेदार ये हलवा बनकर तैयार होगा। तो एक कटोरी सूजी के लिए आधा कटोरी घी, दो कटोरी चीनी और तीन कटोरी पानी। इस रेशियो से अगर आप अपना हलवा बनाते हैं तो ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं, बिल्कुल भी गीला नहीं बनेगा या बहुत सूखा भी नहीं रहेगा, बिल्कुल परफेक्ट बनेगा जैसे भंडारे में मिलता है ना, बिल्कुल एक एक दाना इस सूजी का खिला खिला रहेगा। दोस्तों, सबसे मेन स्टेप होता है इस हलवे को बनाने के लिए परफेक्टली सूजी को भूनना। तो यहाँ फ्लेम को लो करेंगे, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करेंगे। अगर आपने हाई फ्लेम कर दी तो आप कितनी भी सूजी और घी डालिए आपका हलवा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। अभी सूजी ने घी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है, इसलिए वो ड्राई हो गई है। और यहाँ देखिए, ये जो सूजी है वो घी के साथ मिक्स होते ही फूल गई है। पहले सूजी ने घी को अच्छे से एब्जॉर्ब किया और जैसे ही ये हल्की हल्की गुलाबी हो गई है वैसे ही सूजी ने घी को रिलीज करना शुरू कर दिया है। और यहाँ देखिए, सूजी ने पूरा घी छोड़ दिया है और कलर बहुत अच्छा आया है। तो हल्का गुलाबी या फिर गुलाबी रंग की सूजी अगर आप बनाते हैं तो बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद सा ये हलवा बनकर तैयार होता है कि जब हम Sugar Syrup डालते हैं तो सूजी फूल जाती है और अपना कलर भी कम कर लेती है। थोड़ा सा हम यहाँ पर ज़्यादा सूजी को भूनेंगे जिससे कि हलवे का कलर भी बिल्कुल परफेक्ट भंडारे वाले प्रसाद के जैसा आएगा। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे पहले सूजी का कलर बिल्कुल वाइट था और अब देखिए ब्राउन हो गया है। बहुत अच्छे से हमारी सूजी भुनकर तैयार हो गई है। और अब मैं आपको देने वाली हूँ एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जिससे ये हलवा बिल्कुल भंडारे जैसा बनेगा। तो एक कटोरी सूजी में सिर्फ ये एक चम्मच बेसन जाएगा और इससे एकदम परफेक्ट हलवा बनेगा। आप यहाँ पर आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस कुछ ही सेकंड हमें इस बेसन को इस सूजी के साथ मिक्स करके भून लेना है और अब इसमें डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। तो हलवाई बिल्कुल भी ड्राई फ्रूट्स अलग से फ्राई नहीं करते और इसी तरीके से गरम-गरम सूजी में ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं और वो कुछ ही सेकंड में बहुत अच्छे से ये ब्राउन हो जाते हैं। और अब इस हलवे में डाल देंगे अपना बनाया हुआ Sugar Syrup. तो गरम-गरम सूजी में जब आप Sugar Syrup डालेंगे तो वो बाहर की तरफ निकलेगा, तो थोड़ा-थोड़ा ऐड करिए और मिक्स करते जाइए। और ये देखिए थोड़ा सा Sugar Syrup डाला है और सूजी एकदम से फूल कर गाढ़ी हो गई है। अब बाकी बचाई हुई हम इस चीनी के घोल को ऐड कर देते हैं। तो Sugar Syrup जो था वो गर्म था, अगर ठंडा हो जाए तो आप इसे एक बार और गर्म कर लीजिएगा। जैसे ही हम ये गरम-गरम Sugar Syrup डालते हैं वैसे ही सूजी अच्छे से फूलना शुरू हो जाती है। और शाम तक भी जब आप इस हलवे को रखेंगे तो ये बिल्कुल भी ड्राई नहीं रहेगा और इसी तरीके से मुलायम बना रहेगा। कैसे पता चले कि ये परफेक्टली बन गया है, तो जो सूजी का दाना है वो वाइट नहीं रहेगा, बिल्कुल ट्रांसल्यूसेंट हो जाएगा। और अगर दाना आपको सफेद दिख रहा है तो इसका मतलब आपको हलवे को और पकाना है। या हमारे हलवे का दाना जो है ना पूरी तरीके से ट्रांसल्यूसेंट हो चुका है, इसमें सूजी का एक भी दाना सफेद नहीं है। यहाँ सूजी ने अच्छे से पानी को सोख कर लिया है। अगर आप इसकी बर्फी जमाना चाहते हैं तो एक से दो मिनट इसे और अच्छे से पैन छोड़ने तक इस हलवे को और पका लीजिएगा। तो बढ़िया ये गरम-गरम हलवा तैयार है। और इसमें आप फ्लेवर देने के लिए डाल रहे हैं थोड़ा सा इलायची का पाउडर। अच्छे से मिक्स हो गया है। और दोस्तों बेसन डालने की वजह से इसमें फ्लेवर तो आएगा ही, साथ ही साथ जो सूजी में बिखरापन होता है वो बिल्कुल भी नहीं रहेगा। बेसन की वजह से अच्छे से सूजी को वो कंबाइन करेगा और बहुत बढ़िया सा टेस्टी सा ये हलवा बनकर तैयार है। और ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ, एक एक दाना आपको इसका दिखाई दे रहा होगा। और ये देखिए बिल्कुल भंडारे में जैसे हलवे को रखते हैं ना और उसकी शेप बन जाती है, वैसे ही हमारे इस हलवे की शेप आ गई है। बिल्कुल परफेक्ट हमारा ये हलवा बनकर तैयार है। तो हमने भी अपने घर में बना लिया भंडारे में बनने वाला बहुत ही टेस्टी से ये माता का प्रसाद, ये माता के प्रसाद का हलवा।